इस पर्टिकुलर वीडियो में कुछ लोग सूटकेस लेके दौड़े आ रहे हैं और गजबाहू नाम के इस पर्टिकुलर श्रीलंकन नेवी के शिप पे चढ़ रहे हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि जो सूटकेस है वो Gotabaya Rajapaksa के हैं और Gotabaya Rajapaksa Sri Lanka छोड़ के भाग रहे हैं शिप में बैठ के। अगर ये बात सच है तो ये कहाँ भाग रहे हैं इसके बारे में ज्यादा जानकारी है नहीं। आज और कल में क्या हुआ आपको पता ही है, प्रोटेस्टर्स बड़ी क्वांटिटी में Gotabaya Rajapaksa के प्रेसिडेंशियल पैलेस में घुस गए, अंदर जाके बेड पे पड़े हैं, स्विमिंग पूल में नहा रहे हैं, तोड़ा-फोड़ी कर रहे हैं, ओवरऑल किचन में खाना बना रहे हैं। देखिए क्या है ना कि प्रोटेस्टर्स के पास कोई क्रेडिबल लीडरशिप है नहीं। जब अशरफ घनी भागे थे उस समय पे अल्टरनेटिव तौर पे तालिबान की लीडरशिप आ रही थी, यहां पे Sri Lanka के अंदर लीडरशिप कोई है नहीं। तो ये जो प्रोटेस्टर्स हैं ये किसी एक पर्टिकुलर गवर्नमेंट प्रॉपर्टी या पब्लिक प्रॉपर्टी में घुस के तोड़फोड़ मचा सकते हैं, इनके पास कोई अल्टरनेटिव रूलिंग मॉडल नहीं है। फिलहाल के लिए एक अच्छी न्यूज यहाँ पे ये निकल के आ रही है कि Gotabaya Rajapaksa ऑफिशियली 13 जुलाई को प्रेसिडेंट की कुर्सी छोड़ देंगे। रानिल विक्रमसिंघे भी मोस्ट प्रोबेबली प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी छोड़ देंगे, इनका भी घर जला दिया गया Sri Lanka के अंदर। तो हालत बहुत खराब है, राजपक्षे भागे भागे पुर रहे हैं। Sri Lanka में महिंदा राजपक्षे कहाँ पे ये तक नहीं पता है अभी। महिंदा राजपक्षे ने जब मई की शुरुआत में resign किया था उसके बाद ऐसा सुनने में आया था कि देश छोड़ के चले गए। बाद में श्रीलंकन कोर्ट ने बोला कि महिंदा राजपक्षे और उनके 15 अलाइज देश नहीं छोड़ सकते। तो देखिए अफगानिस्तान जितनी बुरी हालत नहीं है, अशरफ गनी को भागना पड़ा क्योंकि तालिबान उनको मार सकता था। ऐसा नहीं है कि Gotabaya Rajapaksa और महिंदा राजपक्षे Sri Lanka के अंदर रहेंगे तो उनको मार दिया जाएगा। धीरे धीरे चीजें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। जो प्रोटेस्टर्स की डिमांड थी कि Gotabaya Rajapaksa resign कर दें, वो डिमांड अब पूरी हो गई है। हाँ, ये अलग बात है कि जो भी नई सरकार आएगी वो इन राजपक्षास के अगेंस्ट एक करप्शन का केस चलाएगी। वैसे मैं बता दूं, राजपक्षास के ऊपर ये इल्जाम लगाया गया है कि इन्होंने 18 बिलियन डॉलर की दौलत दूसरे कंट्रीज में जमा कर रखी है इलीगली, तो ये Sri Lanka छोड़ के किसी दूसरी कंट्री में जाके एक आराम की जिंदगी जी सकते हैं। बहरहाल राजपक्षास का जो होगा वो होगा। अब Sri Lanka के अंदर एक क्रेडिबल रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी आए, डेमोक्रेटिक इलेक्टेड तरीके से चुन के और ओवरऑल लोगों की मर्जी के हिसाब से राज यहाँ पे हो, इस बात की उम्मीद लगाई जा सकती है, क्योंकि ऑफिशियली Gotabaya Rajapaksa अब 13 जुलाई को अपनी कुर्सी छोड़ देंगे। कंट्री छोड़ के भागे हैं नहीं भागे हैं इसके बारे में अभी क्लियर कट जानकारी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर Gotabaya Rajapaksa, महिंदा राजपक्षे और बाकी जो भी राजपक्षे भाई हैं Sri Lanka के अंदर हैं तो इनको हैवी सिक्योरिटी की जरूरत है, क्योंकि अभी Sri Lanka के लोगों के अंदर इनके प्रति गुस्सा बिल्कुल उबाल पे, तो कहीं भीड़ में नजर आ गए लोगों को तो बचेंगे नहीं। तो इस कंटेक्स्ट में हो सकता है कि टेम्परेरली ये देश छोड़ दें। अब ऑफिशियली जब सरकार यहाँ पे गिर जाएगी, प्रेसिडेंट नहीं है, प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेंगे, रानिल विक्रमसिंघे भी मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे अपनी कुर्सी छोड़ ही देंगे क्योंकि उनका घर भी जला दिया गया। तब एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड इलेक्शंस होंगे और प्रॉपरली रिप्रेजेंटेटिव सरकार आएगी Sri Lanka के अंदर, जो कि सारे तबकों की एक इंक्लूसिव सरकार बनाएगी, ऐसा एक्सपेक्ट किया जा सकता है, क्योंकि Sri Lanka is a democracy. और उसके बाद लोगों का ध्यान राजपक्षास के ऊपर गुस्सा बजाय निकालने के बजाय एक क्रेडिबल सरकार बनाने में रहेगा, कुछ ऐसी रिफॉर्मिस्ट पॉलिसीज बनाने में रहेगा जो कि सच में Sri Lanka को इस मुसीबत से उबार सके।